अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं इमरान और आज हम Excel के एक और टिप लेके आए हैं। Drop down list, validation list होती है बेसिकली ये, तो वो इस तरीके से बनती किस तरीके से। तो जी स्टार्ट करते हैं और पहले हम यहाँ पर आ, पहले अपनी data को डाल लेते हैं, ठीक है। अब जैसे कि अगर हमें ये चाहिए कि यहाँ पर इनका अगर डिपार्टमेंट लिखना हो तो बजाय इसके कि हम मैनुअली लिखें और इस तरीके से उसमें चांसेस भी होते हैं एरर के, और वो जो स्पेलिंग मिस्टेक्स भी हो जाती हैं। तो अभी तो data कम है, लेकिन रियल लाइफ के अंदर अगर ऐसा हो तो वैलिडेशन अगर लिस्ट बनानी हो ड्रॉप डाउन से रिलेटेड और बार बार वो data फील्ड भी ना करना हो तो हम कैसे करेंगे। तो जी हम एक काम कर रहे हैं कि हम यहाँ पर ना डिपार्टमेंट के नाम से एक अपने डिपार्टमेंट ऐड कर लेते हैं, I T, H R, admin, production and and supply chain, ठीक है। तो अगर drop down list बनाना है तो भाई आप यहाँ जाएंगे, data सेलेक्ट करेंगे जिधर आपने बनानी है, उन सारे सेल्स को सिलेक्ट करेंगे, data में जाएंगे, data में जाके data कंट्रोल टूल्स के अंदर आप यहाँ पे data validations में जाएंगे, यहाँ पर लिस्ट कर देंगे इसको और यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे आपकी जो भी लिस्ट है। अच्छा, ये अगर बढ़ जाए तो भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, इस रेंज को बढ़ा सकते हैं। तो देखें ये आ गया, ड्रॉप डाउन आ रहे हैं यहाँ पे। तो ये एक तो आपकी आसान हो जाएगा इसके अंदर कि भाई ये बार बार आपको स्पेलिंग्स, डिफरेंट स्पेलिंग्स नहीं डालने पड़ेंगे और आपको बार बार टाइप भी नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, ये तो हो गई डिपार्टमेंट की, लेकिन अगर आपकी रिक्वायरमेंट ये है कि भाई आ, इस dependent drop down list होती है, जैसे कि मैं एचआर लिखूं तो एचआर से रिलेटेड और उसके सब डिपार्टमेंट आ जाए, एडमिन लिखें तो एडमिन से रिलेटेड अगर उसके सब डिपार्टमेंट आ जाए तो क्या करेंगे। तो जी बड़ा आसान है उसके लिए भी। हम यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं पे, ठीक है। उसके लिए जो आपको लिस्ट बनानी है उसके अंदर आपने सेम वही नाम डालना है जो कि आपके पेरेंट ड्रॉप डाउन के अंदर है यहाँ पर, ठीक है। यही आपने यहाँ लिख देना है। अच्छा, अब एक काम और कर रहा है कि इसका table बना दें। Table कैसे बनाएंगे? रेंज को सिलेक्ट करें और कंट्रोल टी कर दें और माई table has headers इसे सिलेक्ट कर लें, तो जी ये आपके table सिलेक्ट हो गए। थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर लेते हैं, सेंटर कर देते हैं, सेंटर कर देते हैं, ठीक है, और ये हम कर देते हैं। अच्छा, अब अगर मैं यहाँ पर लिख लेते हैं I T one, ठीक है, इसी तरीके से H R one, H R के भी डिपार्टमेंट्स चार कर देते हैं, एडमिन वन। अच्छा, ये data सैंपल data है, आप चाहें तो रियल data पे आप करेंगे, मैं तो फ़िलहाल यहाँ पे सैंपल data बना रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ सप्लाई चेन वन, ठीक है, और इसको बड़ा कर लेते हैं। अब सिर्फ और सिर्फ आपने इसकी रेंज बनानी है सिलेक्शन की। <clears throat> देखें table के ऊपर जब मैं कॉलम के ऊपर जा रहा हूँ, ये फैट एरो बन रहा है, आप इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपने इसकी रेंज डिफाइन कर देनी है, इसकी आईटी, ठीक है जी। तो इसकी रेंज डिफाइन कर लेते हैं। ये फैट एरो को क्लिक किया, ये सारी इसे सिलेक्ट हो गया और यहाँ पे हमने आईटी लिख दिया, ठीक है। अभी हमारी रेंज को एक नाम मिल गया, ठीक है, देख लेते हैं, ये देखें रेंज को नाम मिल गया। अब इसी तरीके से एचआर के साथ करते हैं, इसको भी एक नाम देते हैं। जितने हमने डिपार्टमेंट बनाए हैं सबके साथ ऐसा ही करना पड़ेगा, ठीक है। प्रोडक्शन भी है। अच्छा, ये कर क्यों रहे हैं ये भी आपको थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा। सप्लाई चेन, ठीक है। अब इस रेंज हमने इसकी रेंज के नाम दे दिए हैं, ठीक है, ये रहे नाम। अब अगर मैं इसका डिपेंडेंट करना चाहता हूँ तो मुझे कुछ नहीं करना, इन सब सेल्स को सेलेक्ट करूँगा और इसी तरीके से data के अंदर, वैलिडेशन के अंदर, data validation, list और यहाँ पर इज इक्वल टू इनडायरेक्ट, ठीक है, और ब्रैकेट ओपन, और इसके बाद मैं इस सेल का रेफरेंस दे दूंगा। लेकिन देखें इसमें डॉलर नज़र आ रहा होगा आपको, तो आपने एफ फोर दबा के इस डॉलर को ख़त्म कर देना है। सिंपल सेल का रेफरेंस होगा ताकि ये सारी सेल की रेंज पे अप्लाई हो सके। ओके कर देंगे तो ये एच आर है, ये देखें एच आर से रिलेटेड यहाँ पर आ रहा है। अच्छा, ये अगर एच आर की जगह मैं इसको आई टी कर दूँगा तो देखें आई टी से रिलेटेड यहाँ पे आ रहा है। और इसी तरीके से अगर मैं इसको प्रोडक्शन कर दूँगा तो देखें यहाँ ड्रॉप डाउन में प्रोडक्शन से रिलेटेड आ रहे हैं। अच्छा, अब मैंने ये <clears throat> table में क्यों बनाया और table का रेफरेंस क्यों दिया, अभी क्लियर कर देते हैं। मैं अगर इसको एक्सपेंड कर देता हूँ, फ्यूचर में यहाँ सब डिपार्टमेंट मेरे एक्सपेंड हो जाते हैं तो क्या होगा। तो अभी देखें, अभी प्रोडक्शन सिलेक्टेड है और प्रोडक्शन देखें आप बारह, तो ये खुद ब खुद डायनामिकली अपने आप को अपडेट करता रहेगा। अब ये सप्लाई चेन है, सप्लाई चेन के अंदर तीन डिपार्टमेंट और ऐड हो गए हैं। इसी तरीके से एडमिन है, एडमिन के अंदर भी छः तक आ चुका है एडमिन। तो अगर मैं यहाँ पे अब देखूँ तो ये देखें एडमिन के छः डिपार्टमेंट आ चुके हैं यहाँ पे। तो यानी ये ऐसा नहीं है कि आपकी रेंज आपने सेलेक्ट की वन टाइम और बस उसके बाद ऐड नहीं हो सकता। तो इसीलिए मैंने इसका table बनाया। table बनाने के लिए आपको कंट्रोल टी, रेंज सेलेक्ट करके कंट्रोल टी करना पड़ता है, आपके table बन जाता है। table बनने के बहुत फ़ायदे होते हैं, एक तो फ़िल्टर लग गया इसके अंदर ख़ुद ब खुद, दूसरा अब नए डिपार्टमेंट बनाने हैं, जस्ट यहाँ कोने में आके टैब दबाएंगे, न्यू रो ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो <clears throat> I hope कि इस थोड़ी सी एग्जांपल ने बहुत सारी चीज़ें क्लियर की होंगी। drop down list और dependent drop down list ये बहुत ही अच्छा एक फ़ीचर है और इसके लिए बस आपने पहली drop down list तो बहुत इजी बन जाती है। आपने बनाया, रेंज को सिलेक्ट किया, वैलिडेशन आपने लिस्ट क्रिएट कर दी, और इसके लिए सब डिपार्टमेंट के लिए जस्ट आपने जिस जिस रेंज को डिपेंडेंट बनाना है उसकी टाइटल बना दिए, हेडिंग सेट कर दी, और उसके बाद फिर उसके अंदर जो डिपार्टमेंट के नाम है, सब डिपार्टमेंट के जो नाम है वो आपने सेलेक्ट कर लिए, और इस तरीके से ये इसकी डिपेंडेंट लिस्ट बन गई। I hope कि मैंने इजीली इस टॉपिक को कवर किया होगा और आपको समझ आ चुका होगा। फिर भी अगर थोड़ी चीज़ें रह गई हों, कोई चीज़ अनक्लियर हो तो प्लीज़ कमेंट के पूछ लीजिएगा, और इस वीडियो को लाइक करें, channel को सब्सक्राइब करें। आ, मेरा channel बेसिकली न्यू यूज़र्स के लिए है जो कि बिल्कुल न्यू हैं Excel में, Python में, एसक्यूएल में, ताकि मैं उनको ईज़िली समझा सकूँ और उनकी लर्निंग में इजाफ़ा हो। Thank you very much, thank you very much, thank you.